आज इस वीडियो में हम बात करेंगे निफ्टी के बारे में। जैसे कि हमने शेयर किया था फ्राइडे को, मेरा निफ्टी का Target है 15,800 का। पहले 16,500 जाने के पहले निफ्टी 15,800 आना चाहिए, ये मैंने पहले कहा था और वो अब होता हुआ आपको देखने को मिल रहा है। आज खुलते से ही बाज़ार पंद्रह आठ सौ, सात सौ पचास के आसपास कहीं ना कहीं खुलने की पूरी पूरी चांसेस दिख रहे हैं। अब क्या मेन क्वेश्चन आता है, अब आगे क्या? जैसे हमने शेयर किया था वो तो हो गया। इसके लिए मैं बार बार कहता हूँ, काफ़ी लोग कहते हैं कि सर आपके कोर्सेज, आपके क्लासेस थोड़ी महंगी है, टेन थाउजेंड रुपीज़ है क्लासेस का प्राइस, लेकिन इसमें मैं दो महीना आपको लाइव सपोर्ट देता हूँ, आपको मार्केट के बारे में सिखाता हूँ। ये क्लासेस उनके लिए नहीं है जो एकदम मतलब सीख चुके हैं, ये एकदम बेसिक से हम उसको एडवांस सिखाते हैं कि आपको अगर नहीं भी पता कॉल पुट क्या होता है वो समझाएंगे, उसके बाद कैसे ट्रेड करना होता है, और मेन हमारा जो फोकस होता है वो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज के अलावा, न्यूज़ के अलावा साइकोलॉजी पे होता है, क्योंकि मार्केट में जो सबसे ज़्यादा काम आता है वो आता है साइकोलॉजी। कब आप ट्रेड कर रहे हो, कई बार क्या होता है कि लॉस हो रहा है, उस चक्कर में और एग्रेसिव ट्रेड करते हो और एग्रेसिव लॉस हो जाता है, और लोग कहते हैं कि दस हज़ार ज़्यादा है। मैं कहता हूँ कि अगर आप एक या दो लॉट में भी ट्रेड करते हो निफ्टी के कॉल या पुट के अंदर, बाइंग या सेलिंग के अंदर, तो अगर आप गलत हो तो देखिए आज जैसे हुआ पंद्रह बीस हज़ार रुपया ईजीली फटका लगने वाला है हर एक को। तो अगर आप ऐसे बर्बाद कर रहे हो और आप, आपके एजुकेशन पे बर्बाद नहीं कर रहे हो तो दैट्स वेरी अनफेयर कि आप सीखने पे नहीं, आप खाली करने पे विश्वास करते हो। तो करना तो बाद में है, पहले सीख लो। जितना आपने बर्बाद किया है उसका मुश्किल से मैं गारंटी कहता हूँ, जो लोग ये Videos देख रहे हैं उनमें से मेजोरिटी लोगों ने लाखों लाखों रुपया मार्केट में बर्बाद किया है, लेकिन वो दस हज़ार रुपया पढ़ाई के लिए नहीं दे सकते। ये मेरे को मेंटालिटी अच्छे से समझ में आ रही है, ठीक है। नेवरदलेस जिन्हें ज्वाइन होना है WhatsApp का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप हमारे नंबर पे आकर मैसेज कर सकते हो। अगर आप इंटरेस्टेड हो ज्वाइनिंग के अंदर तो ही, सीखने में आपको इंटरेस्ट है तो ही, क्योंकि बाज़ार तो भाई पूरे टाइम खुला है, आपको पैसे लेने के लिए देने के लिए खड़ा है ये। अगर आपको सीखना है तो आप हमारे कोर्सेज पे ज्वाइन हो सकते हो। उसी के साथ साथ अब बात करें कि सोलह पंद्रह आठ सौ जो हमारा Target था वो तो आ गया। अब क्या, जो इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ था उसके हिसाब से पंद्रह आठ सौ तो पहले आना था, फिर आना था सोलह छः सौ, सोलह छः सौ पचास, वो बाद में आना था, वो सबसे पहले पंद्रह आठ सौ आना था, अब वो आ गया। अब अगर मैं बात करूँ ना तो यहाँ पर कोई फ्रेश शॉर्टिंग के लिए मत देखिएगा, इंट्राडे के अंदर भी और पोजिशनली भी, until and unless until and unless पंद्रह हज़ार चार सौ पचास या पंद्रह हज़ार पाँच सौ ये निकल नहीं जाता। ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अब मार्केट जहाँ पर खड़ा है ना, अब यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। यहाँ पर क्रूड भी फैक्टर हो गया, एक सौ चालीस डॉलर तक का क्रूड भी इस प्राइस में आ गया। यूके रशिया सॉरी रशिया यूक्रेन का जो वॉर है वो भी प्राइस इन में आ गया, जो फेड अपने रेट्स बढ़ाने वाला है वो भी प्राइस इन हो चुके हैं। अब ये ब्रेक करना, पंद्रह पाँच सौ ब्रेक करना, अनटिल एंड अनलेस अगर सारी कंट्रीज भिड़ जाती है रशिया से या न्यूक्लियर वॉर डिक्लेयर हो जाता है, तब तक के लिए ये ब्रेक होने वाला है नहीं।
अब इस लेवल के ऊपर पोजिशनली शॉर्टिंग के लिए तो मत देखिएगा। इंट्राडे में भले अगर आपको कोई पैटर्न दिखे तो आप, अगर आपको आता हो तो, नहीं आता तो हमारे कोर्सेज में ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आता हो तो आप देख सकते हो इंट्राडे के अंदर। उससे पहले वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है काफ़ी लोगों ने तो लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, फ्री है। और डिस्क्लेमर नहीं पड़ा है तो डिस्क्लेमर भी पढ़ लीजिए, डिस्क्लेमर पढ़ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और उसके अलावा अगर हम बात करें तो अभी आपको खाली इंट्राडे में अगर आपको सेलिंग की अपॉर्चुनिटी दिखती है तो ही कीजिएगा। पोजिशनली पंद्रह पाँच सौ के नीचे मैं नहीं देखता। दो महीना यहाँ पर कंसोलिडेशन हुआ था, एटलीस्ट उसको थोड़ा वेटेज मिलेगा। ये मत समझिएगा कि उसको वेटेज नहीं मिलेगा। जहाँ जहाँ पर कंसोलिडेशन होता है इसका मतलब वहाँ पर बायर्स और एक्टिव, एक्ट, सॉरी, बायर्स और सेलर्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव थे। तो अब अगर वापस उस रेंज में आ रहा है तो अगर किसी ने मिस किया है, ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है अपना फिफ्टी परसेंट कैपिटल यहाँ पर डिप्लॉय करने का। अगर किसी के पास सौ रुपया है इन्वेस्ट करने को, वो यहाँ पर इजीली फिफ्टी रुपीज़ डिप्लॉय कर सकता है अगर करना है तो। और बाकी का फिफ्टी रुपीज़ आप हर पार्ट पेमेंट के ऊपर, यानी हर अगर पाँच परसेंट निफ्टी या तो ऊपर या तो नीचे जाता है तो आप उसके अंदर एवरेजिंग आउट कर सकते हो। अभी फ़िलहाल के लिए यहाँ पर ना ही आपको पोजिशनली शॉर्ट देखना है, इंट्राडे में भी हो सके तो कम देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर अब मार्केट या तो थोड़ा कंसोलिडेट करना चाहिए इस रेंज में पंद्रह आठ सौ अस्सी से लेके पंद्रह पाँच सौ, इस रेंज के अंदर या तो मार्केट कंसोलिडेट करे कुछ दिनों के लिए, या तो मार्केट यहाँ से एक अच्छी रैली दे सकता है। वो रैली पहले पहले आपको सोलह हज़ार दो सौ तक आती हुई देखने को मिल सकती है। कहाँ तक? सोलह हज़ार दो सौ, जो कल की क्लोजिंग थी, फ्राइडे की क्लोजिंग थी, वहाँ तक अगर मार्केट एक डिप देता है, अगर उसके बाद उसको ऊपर जाना भी है तो सबसे बड़ा रेजिस्टेंस और पहला रेजिस्टेंस मिलेगा सोलह दो सौ के ऊपर, और फिर एक ब्लाइंड रेजिस्टेंस होगा सोलह पाँच सौ के ऊपर। जब तक सोलह पाँच सौ पार नहीं होता, two hundred day moving average तो बहुत दूर की बात है, जब तक सोलह पाँच सौ पार नहीं होता आपको पोजिशनली बाइंग पे भी नहीं जाना। अब मैं यही कहूँगा पोजिशनल से अच्छा है कि आप इंट्राडे बेसिस पे कीजिए, क्योंकि अगर मार्केट कंसोलिडेशन में चला गया, अगर कोई पोजिशनिंग में सेलिंग कर रहा है तो तो ठीक है, अगर कोई बाइंग कर रहा है तो रिस्क ज़्यादा है, प्रीमियम्स काफ़ी ज़्यादा है। अब यहाँ पर क्या होगा कि प्रीमियम ईटिंग होगा। अब मेरा ये व्यू है कि विक्स आज मेरे ख्याल से तीस तक चला जाएगा, तीस, तीस के तो ऊपर ही है, मेरे ख्याल से थर्टी फाइव तक चला जाएगा आज विक्स। अब यहाँ से विक्स कंसोलिडेट होके अगर मार्केट को एक फ्रेश अप मूव देना है, सस्टेनेबल अप मूव देना है, एक नया रैली के लिए शुरू होना है, तो एटलीस्ट विक्स को पहले पंद्रह के नीचे आना होगा। अब वो कैसे आएगा, या तो यहाँ पे कंसोलिडेट हो, जितना कंसोलिडेट होगा बायर्स उतने ज़्यादा ट्रैप होंगे। तो अगर आप खास करके ऑप्शन बायर हो, मैं भी एक मेजॉरिटी टाइम ऑप्शन बाइंग ही करता हूँ, कभी कभार सेलिंग भी कर लेता हूँ, मतलब मेरा फिफ्टी सिक्सटी परसेंट चलता रहता है बाइंग सेलिंग के बीच में एलोकेट होता रहता है। तो अभी यहाँ पर मैं सेलिंग के ऊपर ज़्यादा फोकस करूँगा, ऑप्शन सेलिंग के ऊपर। मैं मार्केट सेलिंग के ऊपर बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ऑप्शन सेलिंग के ऊपर बात करूँ, क्योंकि यहाँ पर मुझे लगता है कि एक ये पाँच सौ छः सौ पॉइंट की रेंज के अंदर मार्केट थोड़ा टाइम वेस्ट करेगा, एक आध पंद्रह दिन बीस दिन महीना भर वेस्ट करेगा, और फिर एक सस्टेनेबल जर्नी के लिए शुरू होगा, या तो अपसाइड या तो डाउन साइड, और वो सस्टेनेबल होगी, वो स्विंग वाली नहीं होगी। ये भी मैं क्लियर कर देता हूँ, वो स्विंग बेस्ड नहीं होगी। अब तक आपको क्या था, हर जगह एक स्विंग मिल रहा था, यहाँ पर एक आपको बाइंग स्विंग मिला, सेलिंग स्विंग मिल गया, बाइंग स्विंग मिला, सेलिंग स्विंग मिल गया, फिर बाइंग स्विंग मिला, फिर सेलिंग स्विंग मिल गया। तो स्विंग बेस्ड ट्रेडिंग हो रही थी। देखिए स्विंग्स काफ़ी अच्छे आपको मिल रहे हैं। अब यहाँ पर आपको एक सेलिंग स्विंग मिला था, फिर एक बाइंग स्विंग मिल गया। तो ये जो स्विंग्स बन रहे थे ना, अब वो नहीं बनेंगे। अब या तो कंसोलिडेट होगा या मैक्सिमम एक या दो स्विंग और बनेंगे, फिर मार्केट एक सस्टेनेबल जर्नी के लिए रेडी हो रहा है, उसे हम कैप्चर करेंगे। जो खास करके हमारे स्टूडेंट्स हैं उनको तो पता है कैसे कैप्चर करना है और उनके साथ तो मैं हूँ भी अभी टाइम के लिए, लेकिन जो नहीं है उनको मैं बता दूँ, इस रेंज को बहुत नेगेटिव कुछ नहीं हो जाता, या तो सारी कंट्रीज लड़ लेवे या तो यूक्रेन या तो न्यूक्लियर वॉर हो जावे, तब तक मुझे नहीं लगता कि अब पंद्रह पाँच सौ ब्रेक होगा, क्योंकि क्रूड भी फैक्टर हो गया है और आ, सब कुछ ऑलमोस्ट फैक्टर हो गया। पंद्रह चार सौ से लेके पंद्रह आठ सौ, ये चार सौ पॉइंट स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। यहाँ पर काफ़ी वॉलेटाइल होएगा आपको, ये चार सौ पॉइंट के रेंज में मार्केट काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल होएगा। ना तो इसको ऊपर की बाजू ब्रेक करना चाहिए, ना तो इसको नीचे की बाजू ब्रेक करना चाहिए, यहीं पर कहीं ना कहीं कंसोलिडेशन होना चाहिए। और एक बार सोलह पाँच सौ के ऊपर निकले तब हम एक फ्रेश व्यू देखेंगे कि क्या मार्केट एक सस्टेनेबल जर्नी के लिए शुरू हो रहा है कि वापस ये खाली एक ट्रैप ही है। तो अभी के लिए मैंने क्लियर कर दिया है, डाउन साइड रिस्क बहुत ज़्यादा नहीं है, पंद्रह चार सौ पंद्रह पाँच सौ मैक्सिमम बॉटम लगता है। अब एकदम हम बॉटम के शायद एकदम नज़दीक आ गए हैं, अब एकदम बॉटम सा लगता है। ये ब्रेक होना तो बहुत कोई बड़ी न्यूज़ आएगी तो ही ब्रेक होगा, वरना ये ब्रेक नहीं होने वाला इतना ईजीली। ये काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है ये यहाँ पर, और बस यही मैं कह सकता हूँ। ऊपर के लिए अभी मेरा व्यू एकदम एकदम बुलिश तो नहीं है। हाँ, सोलह पाँच सौ तक का घर खुला है, कभी भी आ सकता है स्विंग्स बनाने के लिए। ब्रेकआउट होगा और एक सस्टेनेबल जर्नी शुरू होगी, वो मैं मेरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर दूंगा और आपके साथ भी शेयर हो जाएगा टाइमली बेसिस के ऊपर। जो ज्वाइन नहीं हुए हो ज्वाइन हो सकते हो, वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक भी कर सकते हो, फ्री है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दीजिए, वो भी एकदम आपको फ्री ही बेसिस पे देखने को मिल रहा है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको WhatsApp लिंक मिल रही है, आप वहाँ से चाहो तो ज्वाइन हो सकते हो।